शत्रु संपत्ति enemy property. जी हाँ, सरकार अब 12,611 शत्रु संपत्ति बेचने की तैयारी कर रही है। ये वो संपत्ति है जिसके मालिक अब Pakistan या चीन के नागरिक हो चुके हैं। सरकार इन संपत्ति को अपने कब्जे में लेकर और अब इसको बेचने की तैयारी कर रही है। नमस्कार, मैं हूं Pradeep Mishra. आप शुरू देखना कर चुके हैं the property Mishra show. आज मैं आपको बताऊंगा क्या है enemy property act, क्या enemy property होती है और कैसे इसकी वैल्यूएशन होती है, कहाँ कहाँ किन किन स्टेट पे कितनी कितनी ये प्रॉपर्टी है और कैसे ये गवर्नमेंट इस प्रॉपर्टी को सेल करने जा रही है, कौन सी वेबसाइट है जहाँ पे आप जाके ऐसी प्रॉपर्टी को खरीद सकते हैं। क्या है शत्रु संपत्ति कानून? 1965 में भारत Pakistan के युद्ध के बाद 1968 में शत्रु संपत्ति कानून को लागू किया गया। इस कानून में समय समय पर संशोधन होने के बावजूद अब 2017 में इसमें एक अहम संशोधन किया गया। इस संशोधन में शत्रु संपत्ति का दायरा और बढ़ा दिया गया। अब इसको Custodian के हवाले कर दिया गया। जी हाँ, custodian of enemy property of India. अब इसके पास इसके राइट्स आ गए हैं, वो उसके अब मालिक हैं। भले ही आप अगर किसी दुश्मन देश के नागरिक हैं और आपकी प्रॉपर्टी है तो आपके वंशज और उत्तराधिकारी की संपत्ति भी इसके अंदर शामिल होगी, भले ही वो भारत के नागरिक हैं। मतलब आपकी प्रॉपर्टी, आप enemy कंट्री से हैं, क्योंकि 1965 और 1968, 1971 में चीन और Pakistan के वॉर के बाद इस property act को लाने की ज़रूरत महसूस की गई। 1968 में ये पहली बार आया, उसके बाद कई महत्वपूर्ण संशोधन हुए, लेकिन 2017 में इसमें बहुत सारे राइट्स दे दिए गए। enemy property जो कि इसकी नीलामी अब शुरू कर दी गई है। शत्रु संपत्ति यानी संपत्ति जिसके मालिक अब Pakistan और चीन के नागरिक बन चुके हैं। केंद्र सरकार के मुताबिक 12,611 ऐसी शत्रु संपत्तियां हैं, इनकी कीमत 1 लाख करोड़ रुपए से भी ज़्यादा आंकी गई है। शत्रु संपत्ति का संरक्षण जो है वो अब custodian of enemy property of India के तहत किया जाएगा। जी हाँ, 12,611 प्रॉपर्टीज जो हैं ये अब Custodian के पास आ गई है। अब उनके पास इसके राइट्स हैं सेल करने के। सेंटर ने national survey of enemy properties करवाई और सर्वे करवाया director general of defence estates ने, और enemy properties 20 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के अंदर सर्वे कराने के बाद उनको आइडेंटिफाई किया गया। इसमें यह पाया गया कि अगर enemy property 1 करोड़ के नीचे की वैल्यू की है तो जो जिसके पास उसका कब्जा है पहले उसको अधिकार दिया जाएगा कि वो उस प्रॉपर्टी को खरीद ले। अगर उस प्रॉपर्टी को नहीं खरीदता है तो उसके बाद वो ऑक्शन में आएगी। वैसे ऑक्शन का जो क्राइटेरिया रखा गया है वो 1 करोड़ से लेकर 100 करोड़ के अंदर की प्रॉपर्टी होगी। चलिए अब समझते हैं कि किसकी कितनी कितनी और कहाँ कहाँ पर है enemy property, शत्रु संपत्ति। देखिए, इसमें 12,485 संपत्ति जो है वो पाकिस्तानी नागरिकों की है और 126 संपत्तियां जो हैं वो चीनी नागरिकों की है। गवर्नमेंट क्यों उन प्रॉपर्टी को अपने कब्जे में लेती, उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि अगर कभी वार कंडीशन आई तो जो enemy कंट्री है, जो आपकी शत्रु कंट्री है, वो आपके कंट्री के अंदर जो प्रॉपर्टी है उसको मिस यूटिलाइज ना करे, कहीं आपके लिए वो अंदरूनी एक कलह ना बन जाए, आपके लिए ज़्यादा दिक्कत ना हो जाए वार के टाइम पे। इसीलिए ऐसी प्रॉपर्टी को होम मिनिस्ट्री द्वारा custodian of enemy property of India के अंदर इसको सेव किया गया। तो गवर्नमेंट का मोटिव यहाँ पर है कि वॉर जैसी सिचुएशन में कहीं वो अपने आप में दिक्कत उनके लिए ना बन जाए, मेन मोटिव तो ये था। लेकिन जब ये सर्वे किया गया, पाया गया 20 स्टेट्स के अंदर और यूनियन टेरिटरीज में बहुत बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कौन-कौन से स्टेट्स में कितनी कितनी प्रॉपर्टीज़ के अंदर आकी गई। जैसे सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में 6255 प्रॉपर्टीज़ इसके अंदर आकी गई, वेस्ट बंगाल में 4088 और फिर दिल्ली के अंदर 659 प्रॉपर्टीज़, गोवा के अंदर 295 प्रॉपर्टीज़, महाराष्ट्र के अंदर 208 प्रॉपर्टीज़, तेलंगाना 158 प्रॉपर्टीज़, गुजरात 151, त्रिपुरा 105 और बिहार के अंदर 94 प्रॉपर्टीज़, मध्य प्रदेश में 94, छत्तीसगढ़ 78 और हरियाणा के अंदर 71 प्रॉपर्टीज़ इसके अंदर आकी गई। केरला के अंदर 69, उत्तराखंड के अंदर 67, तमिलनाडु 57, मेघालय 29, असम 24, कर्नाटका 22, राजस्थान 10, झारखंड 4, दमन के अंदर एक और आंध्र प्रदेश, अंडमान निकोबार के अंदर भी एक एक enemy property मानी गई है। पहले और दूसरे विश्व युद्ध में अमेरिका और ब्रिटेन ने जर्मनी के नागरिकों को संपत्ति को इसी आधार पर अपने कब्जे में ले लिया था, क्योंकि जब युद्ध हुआ तो ब्रिटेन ने जर्मनी के नागरिकों की सारी प्रॉपर्टी अपने कब्जे में लेनी शुरू कर दी, क्योंकि वो उसे enemy property के अंदर माना गया। उसी प्रकार भारत में जैसे 1962 के अंदर चीन, 1965 और 1971 के अंदर Pakistan से युद्ध हुआ, तो भारत सुरक्षा अधिनियम के तहत इन देशों की नागरिकों की ज़्यादातर संपत्ति पे कब्जा कर लिया गया। शत्रु संपत्ति के तहत जमीन, मकान, सोना, गहने, कंपनियों के शेयर, दुश्मन देश के नागरिकों की किसी भी दूसरी संपत्ति को कब्जे में ले लिया जाता है। शत्रु संपत्ति बेचकर सरकार अब तक 3400 करोड़ रुपए कमा चुकी है। मैक्सिमम जो है वो गोल्ड की प्रॉपर्टी है। यहाँ पर जैसे मैंने बताया कि अगर एक करोड़ से नीचे की प्रॉपर्टी है तो उसे पहले प्रेफरेंस दिया जाएगा, जिसके कब्जे में वो प्रॉपर्टी है, पहले वो प्रॉपर्टी खरीद ले, अगर वो प्रॉपर्टी नहीं खरीदता है तो फिर सरकार इसको ऑक्शन में इसको डिस्पोज ऑफ करती है, जो इसने प्रॉपर कमेटी बनाई है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन ये सब काम हो रहे हैं। अभी तक किसी भी टाइप की इमूवेबल प्रॉपर्टी सोल्ड नहीं की गई है। जैसे मैंने बताया गोल्ड तो ज़रूर सोल्ड किया गया है, लेकिन इमूवेबल प्रॉपर्टी अभी तक इसकी सोल्ड नहीं की गई है। और इसको खुद होम मिनिस्टर जो है अमित शाह जी, वो खुद इसको मोनेटाइज करने के लिए प्रॉपर सर्वे में पार्टिसिपेट करके जो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स का उन्होंने कुछ मेंबर्स बनाए हैं, जिसमें ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स हैं जो कि अमित शाह जी की लीडरशिप के अंदर है, वो इस प्रॉपर्टी को सेल करने की पूरी प्रक्रिया को खुद मॉनिटर कर रहे हैं। कैसे बिकेगी ये शत्रु संपत्ति? जी हाँ, enemy property अब कैसे बिकने वाली है ये थोड़ा सा मैं आपको समझाता हूँ। गृह मंत्रालय के मुताबिक किसी भी शत्रु संपत्ति को बेचने से पहले डीएम और कमिश्नर की बेदखली की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। एक करोड़ से कम कीमत की जो प्रॉपर्टी है, संपत्ति जो है, वो Custodian of enemy property पहले कब्जा करने वाले खरीदार को पहले पेशकश करेगी और फिर अगर उसके द्वारा खारिज कर दिया जाता है तो उसका निपटारा गृह मंत्रालय की गाइडलाइन के हिसाब से होगा। और किसी भी संपत्ति जो एक करोड़ से ज़्यादा और सौ करोड़ से कम होगी उसका निपटारा ई नीलामी से होगा। इसके लिए मेटल स्क्रैप ट्रेड कॉरपोरेशन को यूज़ किया जाएगा, जो कि custodian of enemy property of India इसका ऑक्शन करेगी। इसकी अगर आप और जानकारी लेना चाहते हैं तो M S T C India dot C O dot I N पे जाके आप इसकी और जानकारी ले सकते हैं और सारी इंफॉर्मेशन सेल प्रोसीड से रिलेटेड आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और ऑक्शन में जैसे एक रिजर्व प्राइस रखा जाता है, जो ज़्यादा ऊंची बोली लगाता है उसी की प्रॉपर्टी हो जाती है, तो आप भी ऐसी प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। यहाँ पर ईएमडी जो अर्नेस्ट मनी होता है उसके रिलेटेड भी अगर आप ई बैंकिंग सर्विस यूज़ करना चाहें तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादा डिटेल के लिए आप M S T C E commerce dot com website पर जाके सारी डिटेल आप दे सकते हैं, क्योंकि आप ऑक्शन में पार्टिसिपेट करना कोई आम आदमी भी चाहे तो वो भी कर सकता है इसके अंदर। देखिए, ओवरऑल अगर हम बात करें तो मेरे को ये बहुत अच्छा डिसीजन लगता है कि enemy property की प्रॉपर्टी अगर आपकी कंट्री के अंदर है तो गृह मंत्रालय ने इतना बड़ा फैसला लिया ऐसी प्रॉपर्टी को अपने कब्जे में लेकर और उसको फिर ऑक्शन कर किया। तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट तो ये हुआ कि जो उस प्रॉपर्टी की देख रेख के ऊपर पैसा खर्च हो रहा था वो अब पूरी तरह से सेव हो गया। दूसरा, गवर्नमेंट को इसका रेवेन्यू भी जनरेट हो रहा है, मतलब करीब एक लाख करोड़ के आसपास गवर्नमेंट को इससे रेवेन्यू भी जनरेट हो रहा है। और जो अब तक रिसोर्सेज वेस्ट हो रहे थे, जैसे मैंने बताया, वो भी अब वेस्ट नहीं होंगे। और जो 1968 के आसपास ये लड़ाई शुरू हुई, इसके ऊपर कानून बनाया गया और फिर इसको, इसमें कई संशोधन किए गए। अब उसका एक कंक्लूजन आ चुका है कि गवर्नमेंट अब उसके ऊपर ज़्यादा वेस्ट मनी नहीं करेगी और अनऑथराइज्ड कब्जा जो है उसके ऊपर खाली करा के और उसको ऑक्शन करके और उसके ऊपर जो डिस्प्यूट्स जितने भी हैं उन सारे डिस्प्यूट्स को अब सॉल्व कर लिया जाएगा। उम्मीद है आपको मेरा शो पसंद आया होगा। अगर और भी ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ आप देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं ऐसे और भी आपके पास वीडियो लाऊंगा और किन टाइप के वीडियोस को आप देखना पसंद करेंगे ये आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ये वीडियो कैसा लगा आपको ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा। नमस्कार।